किसी भी जानवर के जीवन में वो एक एहम पल होता है जब कोई शिकारी उस पर हमला करता है जब उसका सामना संभावित मौत से होता है कुछ जानवरों को रोज ऐसे पलों का सामना करना पड़ता है पर कई जानवरों को इस दर्दनाक अनुभव से कभी नहीं गुज़रना पड़ता लेकिन वो हमेशा चौकन नहरहתे हैं हमेशा डरे हुए रहते हैं इस सोच में कि कहीं इस वक्त कोई उनका पीछा तो नहीं कर हो जंगल में जीवन का मतलब है अपने आपको बचाए रखने के लिए लगातार जूजना तनाव के उन पलों में जानवरों के बरताव से समझा जा सकता है कि वो कैसा महसूस करते हैं और उनके अंदर क्या चल रहा होता है जिन तरकीबों का इस्तेमाल हर जानवर अपने बचाव के लिए करता है वो उसकी खासियत बन जाती है स्टार्लिंग्स का ये तालमेल बना कर उड़ना शायद इस दुनिया में अपना बचाव करने का सबसे खुबसूरत तरीका है बिल्कुल एक जैसे दिखने वाले दूसरे सदस्यों से घिरे रहकर जीने का फैसला किसी सभा में नहीं लिया जाता ना ही वो किसी अकेले जानवर का फैसला होता है असल में ये कोई फैसला होता ही नहीं है बल्कि ये तो नतीजा है वो भी अलग-अलग कारणों का बहुत बड़े-बड़े जुन्दों में इकठा होना कुछ प्रजातियों के लिए अच्छा हो सकता है जिससे उन्हें नुकसान की तुलना में फाइदा ज्यादा होता है मगर क्योंकि किसी चीज से सब का फाइदा होता है इसका मतलब ये नहीं कि इस पर कभी गंभीरता से सोच विचार किया गया होगा ये धारियां होने जैसा है ये कोई ऐसी चीज नहीं है जिसे जीबरास ने खुद चुना है यहाँ कोई भी अपनी खुद की मर्जी नहीं चला रहा हर एक जीबरा अपने आसपास धारियों को देख कर खुद को सुरक्षित महसूस करता है एक ऐसी चीज जो बचाव का काफी असरदार तरीका है जिसकी वजह से शेर पता नहीं लगा पाते कि एक जीबरा कहां से शुरू होता है और कहां खत्म होता है हर जीबरा अपने आसपास और जीबरास के होने से सुरक्षित महसूस करता है कभी-कभी इनकी ये चाहत इन्हें दूसरे जुंडों में शामिल होने के लिए मजबूर कर देती है जैसे एंटलोप या विल्डवीस्ट इन में से कईयों को भीड में रहने से दिलासा मिलता है मानिये जैसे ये सोचते हों कि मैं वो बदनसीब नहीं हो जो शिकार बन जाएगा पर ऐसा नहीं है वो ऐसा कुछ भी नहीं सोचते लाखों सालों तक शेरों का सामना करने के बाद जीबरास अलग रहने की तुलना में एक साथ ज्यादा समय बिताते हैं हलांकि ऐसा अलग-अलग मामलों में होता है शाहिद उनके कुदरती ठिकाने में कुछ हुआ होगा मिसाल के तोर पर भैंकर सूखा और जूंड को छोड़ कर अकेले रहने का फैसला करने वाले जानवर इसलिए जिन्दा बज जाते हैं क्योंकि उन्हें ज्यादा पानी नहीं ढूंडना पड़ता जीबरा या एफ्रिकन बफलोस के बड़े जूंड की जरूरतें भी बड़ी होती हैं जूंड की जरूरतों को पूरा करने के लिए और ज्यादा चारा गाज जमीन की तलाश करनी होगी उससे भी ज्यादा मुश्किल जिन्दा रहने के लिए इन्हें बहुत ज्यादा पानी तक पहुँच बनानी होगी जो काम करने लाइक महसूस होता है उसके विपरीद आफरीका के खुर वाले बड़े जानवर एक ऐसे एकोसिस्टम में रहते हैं जो अक्सर सूखे का शिकार हो जाता है अकिले जानवरों के लिए एक जुंड बनाना उन्हें सीमित कर सकता है पर ऐसा है नहीं उनके दिख जाने की बात करें तो शेरों के लिए उन्हें देखना तब बहुत आसान होता है जब वो बड़ी संख्या में एक जगे पर होते हैं हलंकि इनका पीछा करना आसान है पर उन में से किसी एक का शिकार कर पाना बहुत मुश्किल होता है स्टार्लिंग से उलट बफलो जवाबी हमला करके खुद का बचाव कर सकते हैं इनका अपना इलाका होता है और जब ये अपने बच्चों की देखभाल कर रहे होते हैं तो इन में और ज्यादा हिम्मत आ जाती है ये सब ही बहुत बड़ा खत्रा उठाते हैं माता पिता बनने से पैदा होने वाले हॉर्मोन्स की बचाई से हम सब ही को ठकान और डर कम महसूस होता है जाहिर है बच्चों को जुन्ड में रहने से फाइदा होता है सिर्व इसलिए नहीं कि वो सुरक्षित रहकर जुन्ड के बीच में सफर करते हैं बल्कि इसलिए भी कि वो वैसकों के अनुभव से सीख सकते हैं जुन्ड की अगवाई करने वाले सदस्यों से ये सबसे माहिद जानवरों से सीखते हैं तेंदुए और शेरों के बच्चों की मृत्युदर उनके शिकार बनने वाले जानवरों के बच्चों के मुकाबले बहुत ज्यादा होती है एक जुंड में रहना तीन गुना तक ज्यादा सुरक्षित होता है खास्तोर से बफलोस के मामले में इन में नर और मादा दोनों के बड़े बड़े सींग होते हैं और दोनों ही जानते हैं कि उनका इस्तिमाल अपने दुश्मन को घायल करने के लिए कैसे करना है हलांकि ऐसा सिर्फ बहुत खास हालात में ही होता है एक जुंड में शिकार करने वाले शेरों के लिए शक्तिशाली बफलो एक आम शिकार है उनके सींगों के बावजूद ये सोचना सही लगता है कि अगर कोई तेंदवा उसके पीछे हो तो एक एंटिलोप अपने सींगों से अपना बचाव कर सकता है पर वो ऐसा नहीं करते जैसे हजारों लाखों स्टार्लिंग्स एक अकेले बाज पर जवाबी हमला नहीं करते सींग वाले जानवर भी अपने तलवार जैसे नुकीले अंगों का इस्तेमाल नहीं करते उनके दिमाग में वो खयाल ही नहीं आता कि मेरे सर पर दो नुकीले हथियार हैं जिनका इस्तेमाल मैं लड़ने के लिए करता हूँ तो क्यों ना उनका इस्तिमाल अपने शिकारी के खिलाप भी करूँ ये विचार जो इतना साध हारन लगता है उसका नतीजा होगा बहुत सारे बुरी तरह से घायल तिंदूए और वो बड़ी बिल्लियों को गजल और पुकु जैसे जानवरों को अकेला छोड़ने के लिए सोचने पर मजबूर होने के लिए काफी होगा लेकिन इन जानवरों के पास इतनी समझदारी नहीं होती कि इस तरह की चीजों का आकलन कर सकें उनके बचाव का तरीका है एक साथ रहना और चौकन ना रहना जहां बहुत सारे जानवर निगरानी कर रहे होते हैं ताकि उन पर अचानक हमला ना हो एक जुंड में बहुत सारे सदस्य नजर रखते हैं हाला कि इन में से हर किसी को सिर्फ अपनी ही सुरक्षा की चिंता है फिर भी इन जुंडों में एक नई प्रतिक्रिया ने जन्म लिया है जो पूरे जुंड के लिए अच्छी है और जुंड में एक तरह की जागरुपता दिखाता है जब किसी पूकू को लगता है कि कोई खतरा उसकी तरफ बढ़ रहा है तो भाग कर अपनी जान बचाने और जुंड को शिकारी के रहम पर छोड़ने के बजाए वो शोर मचा देता है जिस वजह से पूरा जुंड एक ही दिशा में देखने लगता है हो सकता है कि इन एंटेलोप्स में बहुत ज्यादा विकसित व्यक्तिगत समझ ना हो लेकिन सास्तोर से इस हरकत का मकसद जुंड के जीन्स की रक्षा करना है शायद पूको न चाहते हुए भी बाकियों को सचेत कर देते हैं बलकि उनकी मन्शा होती है तेंदुए को बताना कि ओए मैंने तुमें देख लिया है तो अच्छा होगा तुम मुझ पर हमला करने का इरादा छोड़ दो ये एंटलोब पहले ही डर के मारे अधमरा हो चुका है लेकिन तेंदुए का हमला नाकाम हो गया और अब इन्हें बिल्लियों से डर नहीं लग रहा क्योंकि वो उन्हें देख चुके हैं ये जानते हैं कि अचानक हमला किये बिना तेंदुआ इनका शिकार नहीं कर सकता और क्या जब कोई एंटलोग शिकारी को सुरक्षित दूरी से देख लेता है और उसे पता है कि हमलावर पहले नाकाम हो चुकी कोशिश की वजह से ठक चुका है तो अक्सर वो कुछ ऐसा करता है जो चिड़ाने वाली हरकत जैसा लगता है जैसे वो तेंदुए से कह रहा हो मैं तो एकदम फिट हूँ मेरी मासपेशियां बहुत अच्छी हालत में है तो आज तुम कुछ भी करके मेरा शिकार नहीं कर सकते इस तरह का बरताव बहुत जल्दी फैलता है शायद ये एक दूसरे का साथ देने का एक तरीका है ये कूदते हैं और दौर लगाते हैं जैसे अपने शिकारी का होसला तोड़ने की कोशिश कर रहे हो हाला कि इन के लिए ये सिर्फ कुछ राहत पाने का तरीका है अपने डर से पीछा छुडाने का तरीका अंधेरा होने के बाद इनका मुकाबला फिर एक दूसरे से होगा जानवर अक्सर अपने साथियों से घिर कर रहना पसंद नहीं करते असल में ज्यादा तर जानवर अपनी ही प्रजाती के दूसरे जानवरों के प्रती दुश्मनी भरा रवाया रखते हैं और उससे भी ज्यादा अपने खुद के जुंड के सदस्यों के प्रती उन्हीं सबसे ज़्यादा जिस चीज का डर होता है वो ये कि कोई उनका खाना चुरा सकता है या उनके शिकार के इलाके पर कब्जा जमा सकता है बिच्छू पूरी दुनिया में सबसे कम सामाजिक जीवन जीने वाले जीव हैं वो बाकी जानवरों से घुलते मिलते नहीं और वो दूसरे बिच्छूों को बिल्कुल बरदाश्ट नहीं करते वो अपने इलाके की रक्षा करते हैं जिसकी वजह से अक्सर जगडा हो जाता है उन्हें एहसास हो जाता है कि उनका विरोधी उनके शिकार से अलग है उन्हें ये भी पता चल जाता है कि वो उन्हीं की प्रजाती के हैं इसलिए वो शिकार करने के तरीके के बजाए एक दूसरे से अलग तरीके से पेश आते हैं शुरू में तो वो एक दूसरे को अपने डंक मारने की कोशिश नहीं करते बलकि वो अपने पंजों का इस्तिमाल करके एक दूसरे से मुकाबला करते हैं अगर इनका मुकाबला किसी शिकार से होता तो इन्होंने अब तक उसमें अपना जहर छोड़ दिया होता सिर्फ जब इनका मुकाबला टककर का होता है और दोनों में से कोई हार नहीं मानता तो इन्हें अपने जहर और डंग का इस्तिमाल करना पड़ता है और जो शुरू में सिर्फ थिरतना था अब जान लेवा नाच में बदल जाता है जो इन में से किसी एक या दोनों की जान ले सकता है हमें कल पता चलेगा कि इन में से किसी को बहुत बार डंक मारा गया है या नहीं पर फिलाल तो ये ठक गए हैं और ये अलग-अलग दिशा में चले जाते हैं ताकि इनके जिन्दा बचे रहने की संभावना बनी रहे एक बिच्छू का छोटा सा दिमाग खत्रे को समझ ही नहीं पाता इसलिए इन आर्थरोपॉड्स के पास बचाप का एक तरीका होता है जो उन्हें दूसरी प्रजातियों की मौजूदगी का पता बता देता है ये एक दूसरे को कुछ इस तरह देखते हैं इनके एक्सो स्केलिटन्स चांद की अल्ट्रा वाइलेट लाइट को रिफलेक्ट करते हैं और इस तरह ये एक दूसरे से दूरी बनाये रख सकते हैं हकीकत ये है कि ये सिर्फ अल्ट्रा वाइलेट लाइट ही देख सकते हैं बिच्छूँ को बहुत कम नज़र आता है और वो भी धुंदला धुंदला लेकिन ये कमाल के शिकारी होते हैं अक्सर ये अपने आसपास हो रही गतिविध्यों का पता बेहत बारिक बालों से लगा लेते हैं जिनसे इनका पूरा शरीर ढखा होता है और इन बालों की मदद से ये अपने पास से गुजरने वाले किसी कीड़े की हलकी सी आहट का भी पता लगा लेते हैं जो बात इस बिच्छू को नहीं पता कि इस बार इसका मुकाबला एक बीटल से होने वाला है जो केमिकल हत्यारों से अपना बचाफ कर सकता है ये एक बॉमबरडियर बीटल है ये कुछ खास नजर नहीं आता असल में ये भी बीटल की तीन लाख और प्रजातियों जैसा ही दिखता है लेकिन इस बीटल के पेट के आखरी हिस्से में दो खाने होते हैं जिसमें से एक में हाइडरिजन पेरॉक्साइड और दूसरे में कुआइन नाम का केमिकल होता है अगर इन दोनों को मिला दिया जाए तो धमा का होता है और गर्मी पैदा होती है बचाफ का ये सबसे गर्मा गर्म तरीका है बिच्छू को कुछ पलों के लिए सद्मा लगता है और शायद इसका क्यूटिकल भी हलका सा जल गया होगा जबकि बॉंबर्डियर बीटल बिना घायल हुए अपनी ननही से दुनिया के सबसे बड़े खत्रे से बच निकलता है प्रुम टाल लगता है इस तरह की गेंद पर कोई हमला नहीं करता यहां तक की मच्छर को भी कोई जगह नहीं मिलती जहां वो इसे काट सके शायद अगर कोई मेंड वुल्फ अंजाने में आमडिलो को पकड़ सके तो कहानी कुछ और ही होगी लेकिन अगर आमडिलो एक बार खुद को बंद कर लें तो इसे भेदा नहीं जा सकता यह जानवर खुद को पूरी तरह मोड कर सोता है इसे अपने कवच पर इतना भरोसा है कि यह कई घंटों तक सो सकता है जानवर भी सपने देख सकते हैं और लगता है यह आमडिलो मजे से कोई सपना देख रहा है सिर्फ कुछ ही जीव लगातार इतनी देर तक सो सकते हैं उनकी हिम्मत ही नहीं होती उन्हें खाया जा सकता है एक अच्छे कवच की पैचान यह है कि उसे सक्त होना चाहिए पर इसी के साथ बहुत आराम दायक भी इससे चलने फिरने में आसानी होती है हालां कि बहुत ही ज्यादा सपाट इलाका परेशानी भी खड़ी कर सकता है बच गया कभी कभी हम सभी को दिन की शुरुआत करने में मुश्किल होती है अपने घर को अपनी कमर पर लेकर चलने के लिए कुछ कुर्बानिया भी देनी पड़ती है लेकिन विकास के लिहाज से सुरक्षा का ये तरीका काफी फाइदे मंद साबित हुआ है और लाखों सालों से इसका इस्तेमाल होता आया है भले ही इससे चलने के तरीके में कोई फर्क छो ना आ जाए और रफ्तार में भी जैसा टर्टल्स के मामले में है सुरक्षा जितनी ज्यादा होगी जानवर उतना ही कम फुर्तिला होगा सभी तरह के कवचों में से ये सबसे असरदार है और सबसे पुराने में से एक भी इसका इस्तेमाल सबसे पहले डाइनोसौर्स के समय से होता आया है इनकी पसलियां चौड़ी हो जाती है और हड़ीदार प्लेट्स पूरे जानवर को ढख लेती है उपर और नीचे इसका गोल आकार किसी गुमबद की तरह होता है जो किसी भी जानवर के दबाब को कम करने में मदद करता है जो उसे तोड़ना चाहता है यहां तक कि शिकारी के पैने दांत भी फिसल जाते हैं और वो कभी इसके धांचे में छेद भी नहीं कर पाते बिल्ली का जोश जल्दी ठंडा पड़ जाता है इसे खाने के लिए कुछ और ढूंगना होगा फिल बग्स को मस्ती करना पसंद नहीं यह सिर्फ अपनी सुरक्षा के लिए ही इस तरह गोल होते हैं और इन्हें भी कभी-कभी फिर से सीधा होने में परेशानी होती है आमडिलो की तरह यह हैरानी की बात है कि कैसे सुरक्षा के असरदार तरीके क्रमिक विकास में बहुत दूर के जीवों में भी पाए जाते हैं जैसे एक मैमल और एक क्रस्टेशियन यह कोई खीड़ा नहीं है आपको सिर्फ इसकी तांगे गिननी है और आप देखेंगे कि इसकी 6 से ज्यादा तांगे हैं मगर यह एक कीड़ा है और एक माहिर शिकारी भी जिन सोखी पत्यों में यह रहता है उनहीं की तरह दिखकर यह उन पक्षियों या रेप्टाइल से बच सकता है जो इसे खाना चाहते हैं साउथ इस्ट एजिया के जंगलों की जमीन पर यह एक डेड़ लीफ मैंटिस है इसकी पोशाक एक अद्रिश ढ़ाल का काम करती है जिससे इस पर किसी का ध्यान नहीं जाता खास्तोर से इसके दुश्मनों का और ना ही इसके शिकार इसे देख पाते हैं अगर यह ना ही ले तो दोनों ही वजहों से यह तब ही एक कदम उठाता है जब बहुत जरूरी होता है यह जानता है कि इस तरह इसे कम खत्रा होता है और इससे इसे राहत मिलती है और यह एहसास इसे प्रेरित करता है पिल बग पास आता है अपने कवज पर भरोसा करके शायद यह उस पर कुछ ज्यादा ही भरोसा कर रहा है मैंटिस को समझ नहीं आता कि क्या हुआ है इसके शिकार का स्वाद तो घास जैसा है इसकी टेस्ट बड्स इसे और चबाने से रोपते हैं अगर इसने सेलुलोस खा लिया तो यह मर जाएगा पिल बग को हमले का एसास हुआ इसलिए वो कुछ पलों के लिए जम सा गया जो किसी अंजान चीज से सामना होने पर आम प्रतिग्रिया है अब इसकी प्रवर्थी इसे खुद को पत्तियों में छिपा लेने के लिए प्रेरित करती है इसे कभी पता नहीं चलेगा कि ये कितना खोश किस्मत है और ना ही इस बात का कि इसके कवच ने इसे मैंटिस का निवाला बनने से बचा लिया इसी बीच ये मैंटिस फिर कोशिश नहीं करेगा इसकी प्रवर्ति इसे रूखने के लिए खहती है लेकिन कुछ तो गड़बढ है ये किस्मत है बचाव के कुछ तरीके साफ नजर आते हैं और हमला करने की इच्छा को भी खत्म कर देते हैं किसी भी रेक्टाइल, पक्षी या मैमर का दिमाग समझा जा सकता है कि इन कांटों से बहुत नुकसान पहुंच सकता है शौट पीक्ट एकिडना की डांगें बहुत ताकतवर होती है और अगर इसे कोई खत्रा महसूस हो तो ये अपने नाखूनों को जमीन में इतनी मजबूती से गड़ा लेता है कि इसे पलटना लगभग नाममकिन हो जाता है एकिडना के मोटे, नुकीले कांटे जानवरों की दुनिया में सबसे मजबूत होते हैं पर किसी पॉक्यूपाइन के कांटे या किसी टेनरेक या हैज होक के घने कांटे भी उतने ही असरदार होते हैं और तो और ये मासूम एकिडना बहुत ज्यादा स्वाधिष्ट भी नहीं लगता शिकारी शायद कभी इन पर हमला करते हैं लेकिन इन पर हमला करने वाले हर जानवर का मूँ बुरी तरह जखमी हो जाता है या उससे भी बुरा उसके जबड़े में फंसे कांटों से संक्रमन हो सकता है और इस खत्रे को उठाने के लिए आपको बहुत बहुत ज्यादा भूखा होना चाहिए पौधों ने खुद को बचाने के लिए कांटों का आविशकार किया था जानवरों पर कांटे उगने से भी बहुत पहले कोई दिमाग न होने के बावजूद पौधे भी हमलावरों से अपने बचाव के लिए पेचीदा सुरक्षा प्रणाली अपनाते हैं कहने का मतलब है खुद को शाकहारी जीवों से बचाने के लिए पौधे फूड चेन का आधार हैं प्रत्यक्ष्य अप्रत्यक्ष रूप से हम सभी पौधे खाते हैं और इसी लिए उन्होंने स्वाद को बुरा बनाने के लिए टैनिंस, सैपुनिंस और फीनॉल्स का आविशकार किया कुछ पौधों में तो जहर भी होता है जो उन्हें खाने वालों के लिए घातक साबित हो सकता है तो कुछ की सोच के विपलीत, पौधे पूरी तरह लाचार नहीं होते जब पौधों ने सुरक्षा के तरीकों को बिकसित किया तो कुछ शाकहारी जीवों ने मजबूत पेट या जिराफ जैसे सुन जीव विकसित कर ली बबूल, पत्ते और कांटें खाने वाले इन बेहद लंबे जीवों का मन पसंद खाना है इसलिए इन पेड़ों को शाकहारियों से बचने के लिए दुहरी रक्षात्मत प्रणाली अपनानी पड़ी जब कोई जानवर बबूल को काटता है या इसके कुछ पत्तों को खींचता है तो पेड कड़वे पदार्थ छोड़ना शुरू कर देता है ताकि उसकी पत्तियां बेस्वाद हो जाए थोड़ा थोड़ा करके वो और कम स्वादिष्ट होते जाते हैं जिससे जिराफ का मूँ पूरी तरह सूख जाता है और उसे खाना खाने के लिए कहीं और जाने पर मजबूर कर देता है पर जिराफ को बहुत दूर जाना होगा क्योंकि घायल बबूल का पेड एक खूफिया केमिकल सिगनल छोड़ता है जिससे आसपास मौजूद बबूल के बाकी पेड़ों को हमले की सूचना मिल जाती है और इसलिए वो भी विशैले पदार्थ बनाना शुरू कर देते हैं पौधे नुकसान ना पहुँचाने वाले लग सकते हैं पर ऐसा है नहीं एक पफर फिश भी नुकसान पहुँचाने लायक नहीं लगती लेकिन अगर कोई इसे निगलने की कोशिश करे तो ये अपने हमलावर के गले में फूल जाती है और उसका दम घोट कर उसकी जान ले लेती है इसलिए लगभग कोई भी पफर फिश पर हमला नहीं करता सिवाए दूसरी पफर फिश के जो अपने इलाके की रक्षा कर रही होती है खत्रा महसूस होने पर ये पानी भरकर खुद को फुला लेती है और फिर से शांथ होने पर धीरे-धीरे सारा पानी निकाल देती है शिकार करने वाली कोई भी प्रजाती जिसकी प्रवर्ती इस खाने के लिए प्रेरित करती है वो लुप्त हो जाएगी सिवाए उन प्रजातियों के जो इसे खाने से पहले मार सकती है और जिस पर टेट्रोडोटॉक्सिन का भी कोई असर न होता हो क्योंकि हाँ पफर फिश जहरिली भी होती है एलिफिंट ट्रंक स्नेक एक अनोखा साप होता है इसके स्केल्स किसी सैंड पेपर की तरह पकड़ बनाने के लिए बने हैं तो जब ये खुद को अपने शिकार पर लपेट लेता है तो सबसे चिकनी मचली भी इससे बचकर नहीं निकल सकती पानी के ठिकानों के हिसाब से इसके खुद को ढाल लेने से ये बिना किसी हडबड़ी के अपने शिकार का पीछा कर सकता है ये बिना सांस लिए पानी में आधे घंटे से ज्यादा समय तक रह सकता है लेकिन फिर भी इसे अपने शरीर को चलाए रखने के लिए उपर सतय पर आकर हवा में सांस लेनी पड़ती है जब ये चलता है तो इसे बहुत धीरे धीरे आगे बढ़ना होता है ताकि इसकी मौझूदगी का पता ना चले बचाव का सबसे अच्छा तरीका है नकल करना जो शिकार करने का भी सबसे अच्छा तरीका है ये पानी में तेरती हुई किसी टेहनी जैसा दिखता है आज इस काले मठमेले पानी में इसके पास दो मचलिया है उन में से एक पफरफिश है ये पता लगाने से पहले कि क्या ये इस जहरीली मचली को अपनी जान कवाएं बिना खा सकता है साप को पाफरफिश के बचाव के पहले तरीके को नाकाम करना होगा ये मचली फूल कर एक काटेदार गेंद में बदल जाती है और ये मचली अपनी चोच का इस्तिमाल करके बहुत जोर से काटती भी है पफरफिश सबसे खराब शिकार में से एक है इन्हे प्रित्वी पर मौजूद दूसरा सबसे जहरीला जीव माना जाता है सबसे ज्यादा जहरीला होता है गोल्डन पॉईजन फ्रॉग फिलोबेटीस ठेरिबिलिस एक जानवर की जिन्दगी तब कैसी होती है जब कोई उसे चुने तक की हिम्मत नहीं करता क्या ये इकलोता ऐसा जीव है जिसे किसी से डर नहीं लगता इस नन्हे पॉईजन डार्ट फ्रॉग की शरीर में इतना जहर होता है कि सिर्फ एक फ्रॉग ही कई लोगों की जान ले सकता है लेकिन इस फ्रॉग के पास अपना जहर छोडने का कोई तरीका नहीं है ना इसके दांत होते हैं ना कांटे और ना ही कोई डंक होता है ये जहर इसकी तवचा पर होता है इसकी तवचा में मौझूद कुछ ग्लैंड्स एक अलकलोईट छोड़ती हैं जिससे लकवा मारने जैसा असर होता है और वो है बट्राको टॉक्सिन ताकि कोई गोल्डन पॉईजन फ्रॉग को खाने की भी न सोचे बचाम का ये तरीका इतनी अच्छी तरह काम करता है कि एवलूशन ने इस तरह के कई और नन्हे फ्रॉग्स को जन्म दिया गोल्डन पॉईजन फ्रॉग जिससे सेंट्रल और साउथ अमेरिका के कुछ मूल निवासी अपने तीरों को जहरीला बनाते हैं वो फ्रॉग्स कुछ खास खीडे खाते हैं जिसकी मदद से वो अपना जान लेवा जहर बनाते हैं पक्षी और रेप्टाइल्स या कोई भी जीव जो रंगों को देख सकता है उसने अपने जीन्स बदौलत सीख लिया है कि उसे हर हाल में भड़कीले रंगों वाले किसी भी जीव से दूर रहना होगा और ये विचार एमफिबियन्स तक ही सीमित नहीं है ना ही उन्होंने इसका आविश्कार किया है तितलियां अपने पंखों को वही फ्रॉग्स वाला संदेश पहुचाने के लिए बहुत सारे रंगों से ढख लेती हैं हाला कि तितलियों को पचाया नहीं जा सकता या वो बेस्वाध होती है ये विचार लाखों साल पुराना है नजरों में आने से बचने के बजाए ये उसका उल्टा करती है ये अपनी तरफ ध्यान आकरशित करती हैं ये दिखाने के लिए कि उन्हें किसी से डर नहीं लगता क्योंकि वो खतरनाक है ये तरीका इतना असरदार है कि कई प्रजातियों ने अपना भेश ऐसा बना लिया है जो वो हैं ही नहीं ताकि शिकारियों को डरा सके हालां कि वो धोका देती है कई तितलियों के लार्वे भी इसी तरकीब को अपनाते है ये इतने नर्म और इतने धीमे होते हैं कि इनके बचाब का सबसे अच्छा तरीका है शिकारी को अपने रंग रूप से गराना लेकिन ओल्ड वर्ल्ड स्वालो टेल का कैटरपिलर इस रननीती को एक नए मुकाम पर ले गया है ये ना सिर्फ देखता अजीब है बलकि ये खुलकर अपना बचाव भी करता है जब इस पर हमला होता है तो ये नारंगी रंग के दो सींग दिखाता है जिन में से एक अजीब और तेज गंदा ती है जिस से मैंटिस भी सोच में पड़ जाते हैं और ये बच निकलता है हालांकि ये कैटरपिलर सिर्फ दोखा दे रहा है इस साप की तरह जो अपने सर को किसी वाइपर की तरह दिखाने की कोशिश करता है जब कोई बहुत पास आजाता है तो ये अपनी खोपड़ी को फैला लेता है अगर कोई जानवर नुकसान पहुचाने वाला ना हो तब भी इस साप को नहीं पता कि ये टर्टल इसे खाना चाता है या नहीं पर फिर भी ये वाइपर स्नेक अपने सर को तिकोना बना कर वाइपर जैसा दिखने की कोशिश करता है और ये इस काम को बहुत अच्छी तरह करता है इसके बचाब का तरीका है वाइपर का भेज धरना जिससे ये किसी भी गुस्पैटियों को काटने की धमकी देकर पूरा करता है ये अपने सर से हमला करता है और पीछे हट जाता है जैसे ये जहरी लाहो लेकिन टर्टिल को कोई फर्क नहीं पड़ता इसे सांपों से डर नहीं लगता लाखों सालों में किसी सांप ने किसी कच्छुए पर हमला नहीं किया और सांप के दाथ इसके खोल को भी नहीं भेज सकते लेकिन फ्रॉग्स की खाल बहुत नर्म और टांगे लाजवाब होती है और सांप और टर्टिल्स जिसकी तलाश में यहां आए है वो है फ्रॉग्स पर ये फ्रॉग्स इनसे कहीं ज्यादा फुरतीले है इन रेप्टाइल्स के लिए इन फुरतीले एमफिबियन्स को पकड़ पाना नामुम्किन है आईबीरियन वाटर फ्रॉग्स खुद को बचाने के लिए मामूली सी संदिक्ध गतेवेधी होने पर वहां से भाग निकलते हैं जब तक कोई शिकारी इनका पीछा करके इन्हें अचानक नहीं पकड़ लेता इन्हें पकड़ने का कोई और तरीका नहीं है जो चीज फ्रॉग्स को सबसे ज़्यादा सुरक्षा देती है वो है उनकी आँखें इनकी आँखें अपने आसपास तीन मीटर के दाएरे में होने वाली हर गतिवीधी को देख सकती हैं और इनकी बड़ी बड़ी पुतलियां दिन और रात दोनों में देख सकती हैं हालांकि इन हे साफ नजर नहीं आता इनका दिमाग ऐसी किसी चीज का पता नहीं लगा सकता जिसमें कोई हल चल ना हो इसलिए वो हर चीज का आकलन करते हैं और अपने आकार और रफ्तार के हिसाब से प्रतिक्रिया करते हैं जैसे कोई छोटा और तेजी से चलने वाला जीव खाना समझा जाएगा वहीं कुछ बड़ा जो पास आ रहा हो एक खत्रा है जिससे उन्हें दूर भागना है European Fire-Bellied Toad की पुतलियां बहुत छोटी होती हैं और इसे चलांग लगाना भी नहीं आता पर इसे जरूरत भी नहीं है असल में ये एक फ्रॉग है पर देखने में ये कोई टोड ज्यादा लगता है कह सकते हैं कि ये amphibians की बिना पुँचवाली प्रजाती है जिन्हें साधारण से नाम देना आसान नहीं है ये है European Fire-Bellied Toad या Bombina Bombina और इसके बचाव का तरीका है नकल करना इसका रंग और इसकी खुरदली तवचा सबसे बढ़िया भेस है Iberian Water Frog से अलग जब ये प्रजाती डर जाती है तो ये और जम जाती है डर से बेजान हो जाती है और उस से ये नजर नहीं आते Water Snake इसका पता नहीं लगा सकता और ये Frog के उपर से बिना ये समझे निकल सकता है कि इसने मौका गवाँ दिया है पर European Fire Belly Toads की आदतें असली Toads जैसी होती है और कभी कभी वो पानी से थोड़ा दूर चले जाते हैं अगर उन में से किसी का सामना इस साप से जमीन पर हो गया तो ये साप उसे खाने लायक चीज की तरह आसानी से पहचान लेगा और फिर इस मुठवेड का नतीजा कुछ और ही होगा आमने सामने आने पर जब फ्रॉग को एहसास होता है कि साप ने उसे देख लिया है तो बचाव के लिए ये रंगों वाली तरकीब इस्तिमाल करता है अलग नजर आने वाला चटक नारंगी और काला रंग जो साप को डरा देता है फ्रॉग डरावने रंग दिखाता है सबी जानवरों के जीन्स में ये जानकारी समाई हुई है कि काले या सफेद रंगों के साथ चटक रंगों का होना खत्रे की निशानी है ये नन्हा यॉरोपियन फायर बेली टोड गोल्डन पॉईजन फ्रॉग वाली तरकीब अपनाता है मगर ये जहरीला नहीं है ये सिर्फ धोखा दे रहा है पर इस तरकीब ने एक से ज्यादा बार इसकी जान बचाई है जानवरों को अंदर से समझने की कोशिश करना एक ऐसा काम है जो अक्सर अस्थाई या बिना फैसले वाले नतीजे देता है बेशक हम अक्सर गलतियां करते हैं क्योंकि हम उनके बारे में और जानना चाहते हैं और अपने बारे में भी हमारा इंसानी नजरिया हर चीज को और भी पेचीदा बना देता है क्योंकि हम सोचते हैं कि वे हमारे जैसे हैं ये एक नामुम्किन काम हो सकता है लेकिन जिस तरह से जानवर एक खास वक्त पर अपना जीवन जीते हैं, उसका आकलन करके हम थोड़ा बहुत ही सही उनकी कुछ मानसिक प्रक्रियाओं का अंदाजा लगा सकते हैं और जिस तरह से जानवरों को खत्रे या डर का सामना करना पड़ता है, उसे देखने के बाद हम समझ सकते हैं कि जंगल का जीवन बहुत मुश्किल है, वो लगातार तनाव में रहते हैं शिकारियों और शिकार के बीच प्राकर्तिक संतुलन बनाए रखने में घवराहट और तनाव सबसे ज्यादा काम आते हैं जंगल कोई स्वर्ग नहीं है जहां सब के लिए अच्छी भावना होती है दूर से देखने पर और अंजाने में ये हमें ऐसा लग सकता है लेकिन जानमर खतरनाक जीवन जीते हैं भूक, प्यास और चिंता के साथ और इसलिए हम सभी को जिन्दा रहने के लिए बचाव के तरीकों से लैस बनाया गया है